हेलो दोस्तों, हमारे चैनल Rochak kahaniya में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप स्वस्थ और मस्त होंगे। तो चलिए हम आज की इस कहानी शुरू करते हैं, बिनब्याही मां का अनोखा बदला। तुम क्या क्या काम कर लेती हो? ओम प्रकाश की बड़ी बेटी शगुन ने उस काम वाली लड़की से पूछा। शगुन उदयपुर से अपने पिताजी का हालचाल जानने के लिए यहाँ आई थी। दोनों बेटियों की शादी हो जाने के बाद ओम प्रकाश अकेले रह गए थे। बीवी साल भर पहले ही गुजर गई थी। बड़ा बेटा दिल्ली में सरकारी अफसर था। पिताजी की देखभाल के लिए एक ऐसी लड़की की ज़रूरत थी जो दिन भर घर पर रह सके और घर के सारे काम निपटा सके। जी दीदी, सब काम कर लेती हूँ। झाड़ू पोछा से लेकर खाना पकाने तक का काम कर लेती हूँ, लड़की ने आंखें मटकाते हुए कहा। किससे बात कर रही हो शगुन? ओम प्रकाश अपनी थुलथुल तोंद पर लटके गीले जनेऊ को हाथों से घुमाते हुए बोले। वे अभी अभी नहाकर निकले थे। उनके अधगंजे सिर से पानी टपक रहा था। एक लड़की है बाबूजी, घर के काम काज के लिए आई है, कहो तो काम पर रख लें? शगुन ने पिताजी की तरफ देखते हुए पूछा। ओम प्रकाश ने उस लड़की की तरफ देखा और सोचने लगे, भले घर की लग रही है, ज़रूर किसी मजबूरी में काम मांगने चली आई है। फिर भी आजकल घरों में जिस तरह चोरियां हो रही हैं उसे देखते हुए पूरी जांच पड़ताल करके ही काम पर रखना चाहिए। बेटी, इससे पूछ कि यह किस जाति की है? ओम प्रकाश ने थोड़ी देर बाद कहा। अरे, किस जाति की है तू? शगुन ने पिताजी के सवाल को दोहराया। मुझे नहीं मालूम, माँ से पूछकर बता दूंगी। वैसे माँ ने मेरा नाम बबीता रखा है। वह लड़की हर सवाल का जवाब फुर्ती से दे रही थी। ठीक है, कल अपनी माँ को लेकर आना, शगुन ने कहा। जी दीदी, मैं कल सुबह ही माँ को लेकर आ जाऊंगी, बबीता ने कहा और तेज़ी से वहाँ से चल पड़ी। माँ, मुझे काम मिल गया, खुशी से चीखते हुए बबीता अपनी माँ राधा से लिपट गई और बोली, बहुत अच्छी है शगुन दीदी। बबीता को जन्म देने के बाद राधा अपने गांव को छोड़कर शहर आ गई थी। बबीता को पालने पोसने में उसे बहुत मेहनत करनी पड़ी थी। उसे दूसरों के घरों की सफाई से लेकर कपड़े धोने का काम भी करना पड़ा था। तब कहीं जाकर वह अपना और बबीता का पेट पाल सकी थी। जब बबीता की माँ पेट से थी तब से गांव में उसे खूब ताने सुनने पड़े थे, पर उसने हिम्मत नहीं हारी थी। वह अपने पेट में खिले फूल को जन्म देने का इरादा कर बैठी थी। अरे, यह किसका बीज अपने पेट में डाल लाई है? बोलती क्यों नहीं करमजली? कम से कम बाप का नाम ही बता दे ताकि हम बच्चे के हक के लिए लड़ सकें।
राधा की माँ ने उसे बुरी तरह पीटते हुए पूछा था। मार खाने के बाद भी राधा ने अपनी माँ को कुछ नहीं बताया, क्योंकि वह आदमी पैसे वाला था, समाज में उसकी बहुत इज्जत थी और फिर राधा के पास कोई सबूत भी तो नहीं था। वह किस मुंह से कहेगी कि वह आदमी शादीशुदा है, किसी के बच्चे का बाप है। एक तो हम गरीब, ऊपर से बिनब्याही मां का कलंक। हम किस किस को जवाब देंगे, किस किस का मुंह बंद करेंगे? राधा की माँ ने खींचते हुए कहा था। क्या सोचा है तूने, चलेगी सफाई कराने को? माँ ने उसकी चोटी मरोड़ते हुए पूछा था। नहीं माँ, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। मैं इस बच्चे को जन्म दूंगी। चाहो तो तुम लोग मुझे जान से मार दो, पर जीते जी मैं इस बेकसूर की हत्या नहीं होने दूंगी। राधा ने रोते हुए अपनी माँ से कहा था। माँ की बातों से तंग आकर राधा उसे बिना बताए अपने नानी के पास चली गई और उन्हें सब कुछ बता दिया। राधा की बातें सुनकर नानी पिघल गई और गांव वालों के तानों को अनसुना कर उसका साथ देने को तैयार हो गई। राधा की माँ और नानी यह नहीं जान पाई कि आखिर वह चाहती क्या है, बच्चे को जन्म देने के पीछे उसका इरादा क्या है। माँ, चलना नहीं है क्या? सुबह हो गई है। बबीता ने सुबह सुबह माँ को नींद से जगाते हुए कहा। हाँ बेटी, चलना तो है, पहले तू तैयार हो जा, फिर मैं भी तैयार हो जाती हूँ। यह कहकर राधा झटपट तैयार होने चली गई। शगुन ने दरवाज़ा खोलकर उन लोगों को भीतर बुला लिया। ओम प्रकाश भी अभी तक सो रहे थे। तो तुम बबीता की माँ हो? शगुन ने राधा की ओर देखते हुए पूछा। जी मालकिन, हम ही हैं, राधा ने जवाब दिया। तुम्हारी बेटी समझदार तो लगती है, वैसे घर का सारा काम कर लेती है ना? राधा ने फौरन जवाब दिया, बिल्कुल मालकिन, मैंने इसे सारा काम सिखा रखा है। तो ठीक है, रख लेते हैं, सारा दिन यहीं रहा करेगी, रात को भले ही अपने घर चली जाए। शगुन ने बबीता को हर महीने एक हज़ार रुपये देने की बात तय कर ली। कौन आया है बेटी? सुबह सुबह किससे बात कर रही हो? ओम प्रकाश जम्हाई लेकर उठते हुए बोले। कोई नहीं बाबूजी, काम वाली लड़की आई है, उसी से बात कर रही थी, शगुन ने जवाब दिया। ओम प्रकाश बाहर निकले तो राधा के लंबा सा घूंघट निकालने पर शगुन को अजीब सा लगा। अच्छा तो अब हम चलते हैं, राधा उठते हुए बोली। तो ठीक है, कल से भेज देना बेटी को। शगुन ने बात पक्की करके बबीता को आने के लिए कह दिया।
राधा ने राहत की सांस ली। उसे लगा कि वह कीड़ा जो इतने सालों से उसके जहन में कुलबुला रहा था, उससे छुटकारा पाने का समय आ गया है। शगुन को भी राहत मिली कि पिताजी की देखभाल के लिए अच्छी लड़की मिल गई है। शगुन दूसरे दिन सुबह की शॉपिंग करने मार्केट चली गई, क्योंकि उसे उसी शाम ससुराल लौटना था। ए छोकरी, जरा मेरे बदन की मालिश कर दे, सारा बदन दुख रहा है। ओम प्रकाश ने बादाम के तेल की शीशी बबीता के हाथों में पकड़ाते हुए कहा। बबीता ने उनके उघड़े बदन पर तेल से मालिश करनी शुरू कर दी। तेरे गाल बहुत फूले फूले हैं, क्या खिलाती है तेरी माँ? ओम प्रकाश ने अकेलेपन का फ़ायदा उठाते हुए पूछा। माँ, बबीता ने चीख कर अपनी माँ को आवाज़ दी। राधा वहीं थी। शर्म करो ओम प्रकाश, राधा ने जोर से दरवाज़ा खोलते हुए कहा। अपनी ही बेटी के साथ कुकर्म। बेटी हट वहाँ से। तभी वहाँ ओम प्रकाश की बेटी शगुन भी मार्केट से घर आ गई। राधा बोलती रही, हाँ ओम प्रकाश, बरसों पहले जो कुकर्म तुमने मेरे साथ किया था, उसी का नतीजा है यह बबीता। तुमने सोचा होगा कि राधा चुप बैठ गई होगी, पर मैं चुप नहीं बैठी थी। मैंने इसे जन्म देकर तुम तक पहुंचाया है। यह मेरी सोची समझी चाल थी ताकि तुम्हारी बेटी भी तुम्हारी करतूत को अपनी आंखों से देख सके। ओम प्रकाश एक मुजरिम की तरह सिर झुकाए सब कुछ सुनता रहा। राधा ने बोलना बंद नहीं किया। नीच, अब भी तुम्हारे सिर से वासना का भूत नहीं उतरा है तो ले तेरी बेटी तेरे सामने खड़ी है, उतार दे इसकी भी इज्जत और पूरी कर ले अपनी हवस। मैं भी बरसों पहले तुम्हारी हवस का शिकार हुई थी। तब मैं इज्जत की खातिर कितना गिड़गिड़ाई थी, पर तुमने मुझे नहीं छोड़ा था। मैं तभी जवाब दे देती, पर मालकिन ने मेरे पैर पकड़ लिए थे, इसलिए मैं चुप रह गई थी। यह तो अच्छा हुआ कि बबीता ने तुम्हारी नीयत के बारे में मुझे पहले ही सब कुछ बता दिया। इस बार बाजी मेरे हाथ में है। क्या कहते हो कमीने, शोर मचाकर भीड़ में तुम्हारा तमाशा बनाऊं? राधा सुधबुध खो बैठी थी और लगातार बोले जा रही थी। ओम प्रकाश की अक्ल मानो जवाब दे गई थी। ओम प्रकाश की बेटी शगुन यह सब सुनकर सन्न रह गई। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि उसके पिता ऐसी गंदी हरकत भी कर सकते हैं। अपनी इज्जत की धज्जियां उड़ती देख ओम प्रकाश छत की तरफ भागे और वहां से कूदकर अपनी ज़िंदगी खत्म कर ली। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में बताइएगा और ऐसी ही Rochak kahaniya पढ़ने और सुनने के लिए हमारे चैनल Rochak kahaniya को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.